श्री कृष्ण की लीला से सीखें जीवन जीने के चार बड़े गुण भगवान श्री कृष्ण की सुमधुर लीला जीवन से जुड़े सभी दुखों को दूर करात्मिक आनंद देने वाली है कृष्ण का संपून जीवन किसी सबक से कम नहीं रहा है उन्होंने अपने जीवन काल में सभी रिष्टों को बेहद ही सरलता और सहजता के साथ में भाया है फिर चाहे वेह पांड़ों से दोस्ती हो या फिर गोपियों से प्यार आईए जानते हैं श्री कृष्ण से जुड़ी उन बातों को जो आज भी हमें जीवन जीने का सही तरीका सिखाती है दोस्ती का रिष्टा हम बचपन से कृष्ण और सुदामा की दोस्ती के बारे में पढ़ते और सुनते आ रहे हैं कृष्ण ने कभी अपनी दोस्ती में जात पात और उचनीच का भेद नहीं दिखाया है पद प्रतिष्था या धन कभी भी उनकी दोस्ती में बाधक नहीं बना उन्होंने आजीवन अपनी मित्रताने भाई माता-पिता के प्रती आदर भाव कृष्ण के असली माता-पिता यशोधा और नंद थे लेकिन उनका पालन पोशन वाशुदेव और देवकी ने किया था कृष्ण ने अपनी दोनों माताओं का स्थान अपने जीवन में एक समान रखा सभी को एक समान आदर और समान कैसे दिया जाता है यह भगवान कृष्ण से सीखा जा सकता है गुरुवार के प्रतिसने कृष्ण की लीला को देखने के बाद हमें भले ही लगे कि भगवान कृष्ण हमेशा अपने दोस्तों और कारे में व्यस्त रहते थे लेकिन इन सभी के साथ वे अपने गुरुओं का समान करना कभी नहीं भूलते थे श्री कृष्ण हमेशा अपने गुरुओं के प्रति आदर भाव रखते थे